जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Exam Made Easy और इस वीडियो में आपको चक्रवात थोड़ा सा समझाऊंगा। क्यों समझाऊंगा, एक तो ये करंट में चल रहा है, ठीक है, AMFAN ने तबाही मचा दी है और वो वहाँ पर समाप्ति की ओर ही है, ठीक है। लेकिन इसका फॉर्मेशन कैसे होता है और ये आपके यूपीएससी के एग्ज़ाम में आईएएस और पीसीएस में किस प्रकार से प्रश्न बन सकते हैं, कहाँ पर आपको फोकस करना होता है, उसके बारे में मैं इस वीडियो में बात करूँगा। यदि ये आपको ठीक लगता है टॉपिक तो इसे लाइक करिएगा ज़रूर, जिससे मैं दूसरे इस प्रकार के टॉपिक जो करंट अफेयर्स से संबंधित हों बनाने का प्रयास करूँगा मैं, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ें आगे नहीं बढ़ती हैं, इस वजह से मैं थोड़ा सा रुक जाता हूँ। तो ये आपको सबसे पहले वीडियो लाइक और शेयर कर देना है दूसरे लोगों तक। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए चक्रवात, तो चक्रवात को समझने के लिए थोड़ी सी बेसिक बेसिक जो जानकारी है वो यहाँ पर मैं दे रहा हूँ, जो आपके यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है। देखिए चक्रवात क्या होते हैं, निम्न दाब के ऐसे केंद्र होते हैं जिनके चारों ओर चारों तरफ से संकेंद्रीय समदाब रेखाएं विस्तृत होती हैं, यानी समान दाब की रेखाएं विस्तृत होती हैं तथा केंद्र से बाहर की ओर वायुदाब बढ़ता है। यानी मान के चलिए ये एक तरह से एक, एक चक्रवात है, ठीक है, ये चक्रवात है, इसका केंद्र है ये वाला बीच में। अब इसके अगर ये बाहर जाएंगे तो क्या होगा, दाब बढ़ता जाएगा, यानी कि बीच में इसका दाब क्या होता है, कम होता है, ये ध्यान में रखना है। यानी कि जो बीच होता है उसका चक्रवात का, उसमें दाब कम होता है। सब, सबसे पहले ये पॉइंट आप याद कर लीजिए, ध्यान में रख लीजिए, नोट कर लीजिए। परिणाम स्वरूप परिधि से केंद्र की ओर पवनें प्रवाहित होने लग जाती हैं। आप सभी को जान, जानते हैं कि पवनें किस दिशा से किस दिशा की ओर बहेंगी। जहाँ पर कम दबाव होगा या जहाँ पर ज़्यादा दबाव होगा, ज़्यादा दबाव यानी कि जल वाष्प की मात्रा अधिक होना, ठीक है। तो जब पृथ्वी या कोई भी स्थान गर्म हो जाता है तो वहाँ से क्या होता है, ऊपर की ओर सारी नमी जो है चली जाती है, तो नीचे की साइड में क्या बन जाता है, निम्न दाब क्षेत्र बन जाता है। तो निम्न दाब मध्य में इसके होगा, तो पवनें किस साइड किस साइड से आएंगी, इधर उधर से आएंगी, चारों तरफ से आएंगे, है ना। तो चारों तरफ से क्या होता है, पवनें चलने लग जाएंगे केंद्र की ओर, और ये आपस में टकरा करके क्या होगा, इस प्रकार से, मान लीजिए इधर से भी टकरा रहा है, इधर से भी टकरा रही है, बीच में एकदम दाब कम है, तो क्या हो जाएगा, एक राउंड जैसी फिगर इसमें बन जाएगी। वो फॉर्मेशन मैं अभी दिखा रहा हूँ यहाँ पर, देखिए इस प्रकार से ये चक्रवात है। चक्रवात में क्या होता है, और एक चीज़ और याद रख लीजिए आप, ये क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल की सीमा ऊपर है आ, इसके लिए वैसे बहुत सारी चीज़ों की जानकारी होनी चाहिए। ज्योग्राफी का आप NCERT निकाल लीजिए, उसमें से जो ज्योग्राफी के जो टॉपिक्स हैं उनको पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, तब जाके चीज़ें पूरी तरह से और समझ में आ जाएंगी बेहतर। तो प्रश्न आए कि ये क्षोभ मंडल से ऊपर बनता है नीचे बनता है, तो ये क्षोभ मंडल से नीचे ही बनता है, ठीक है। एक पॉइंट हमको यूपीएससी के लिए जो प्रश्न निकालने हैं वो इस प्रकार के जो मैप दिए होंगे एनसीईआरटीज़ के अंदर उनको ज़रूर रीड करना है, ठीक है। ये है केंद्र, चक्षु इसकी आंख होती है केंद्र, ठीक है, बोला जाता है। और साइड में क्या होगा, वर्षा का क्षेत्र जो होता है वो केंद्र में नहीं होगा, ये साइड में होगा, ठीक है, चाहे वो लेफ्ट हो राइट हो कोई भी साइड हो, साइड में होगा, यानी कि मध्य में बिल्कुल भी वर्षा नहीं होती है, बिल्कुल साफ होता है मध्य में जब चक्रवात बनते हैं तब, ठीक है। वायु का अवतलन, उष्ण वायु का क्या होता है, रहता है नीचे की साइड में अवतलन होता रहता है नीचे की साइड, ठीक है। तो ये एक पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, वायु का अवतलन यहाँ पर होता रहता है नीचे की साइड में। जैसे ये नीचे अवतलित होगी, नीचे आकर के क्या हो जाती है, ये ठंडी हो जाती है वायु, ठीक है। तो ये आपको इम्पोर्टेंट टर्म्स हैं जो कि याद रखने हैं। इनका जो आकार होता है वो गोलाकार होता है, अंडाकार होता है और वी आकार का होता है, ठीक है। इस प्रकार से देखिए ये वी आकार दिखाई दे रहा है आपको, या फिर ये अंडाकार टाइप का होगा, या फिर ये गोलाकार भी हो जाता है। देखिए दूसरा जो पॉइंट है इंपॉर्टेंट वो देखिए, चक्रवातीय प्रवाह में पवनों की दिशा जो होती है वो उत्तरी गोलार्ध में क्या होंगी, घड़ी की सुई की दिशा में, दिशा के विपरीत, यानी कि एंटी क्लॉकवाइज। और दक्षिण में क्या होगी, दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई की दिशा के साथ, यानी कि घड़ी की सुई की दिशा जैसी होती है उस प्रकार से। अब आपको थोड़ा सा यहाँ पर बेसिक जानकारी ये होनी चाहिए कि उत्तरी गोलार्ध दक्षिणी गोलार्ध क्या होता है। तो ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है, ये जो आपको दिखाई दे रही है ये हमारी पृथ्वी है। इसको क्या कर दिया है वैज्ञानिकों ने, जो जियोलॉजिस्ट जो होते हैं उन्होंने दो भागों में बांट दिया है, ठीक है। बीच में ये बीच जीरो डिग्री यहाँ से दिखाई दे रहा है, देखिए ये जीरो डिग्री, यहाँ से एक रेखा खींच दी। अब इससे ऊपर का जो भाग है उसे उत्तरी गोलार्ध बोल दिया गया है, नीचे के भाग को दक्षिणी गोलार्ध बोल दिया गया है। और इनके कुछ स्थान दे दिए गए हैं, इन स्थानों को क्या-क्या कहते हैं वो यहाँ पर प्रदर्शित किया गया है, ठीक है। ये बेसिक सी चीज़ें हैं, मुझे लग रहा है कि लगभग लगभग आप लोगों से बहुत सारे लोगों को पता होगी, नहीं पता है NCERT निकाल लीजिए और पढ़ लीजिए। अब होगा क्या, यहाँ पर उत्तरी गोलार्ध में क्या होगा, घड़ी की सुई के विपरीत। घड़ी कैसे चलती है, मान के चलिए ये घड़ी है, ठीक है, ये इसका कांटा है, ठीक है, तो घड़ी कैसे चलती है, ऐसे चलती है ना, ऐसे करके घड़ी चलती है। अब उत्तरी गोलार्ध में क्या होगा, जो इसकी दिशा जो होगी वो ऐसे होगी, किसकी, चक्रवात की, यानी कि वो चक्रवात कैसे घूमेगा, ऐसे करके।
आपने अपने स्थानों पर, अपने घरों पर कुछ छोटे-छोटे से चक्रवात दिखाई दिए होंगे आपको, है ना, चक्रवात दिखाई दिए होंगे। उनकी दिशा आप देखोगे, क्योंकि हमारा जो भारत पड़ता है वो किस गोलार्ध में पड़ता है, उत्तरी गोलार्ध में पड़ता है। तो उत्तरी गोलार्ध में कैसे बनते हैं, इस प्रकार के ये जो छोटे-छोटे आपने चक्रवात से देखे हैं, जैसे हवा घूमती हुई नजर आती होगी आपको कभी-कभी अपने घर पर भी, वो भी एक प्रकार के चक्रवात हैं, लेकिन वो छोटे हैं। तो वो भी इस प्रकार से उल्टे आपको चलते हुए नजर आएंगे उत्तरी गोलार्ध में, चाहे वो बड़ा, बहुत बड़ा हो जो कि AMFAN है, वो भी इस प्रकार से आया हुआ है, ठीक है, इस प्रकार से। तो ये आपको थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। दक्षिणी गोलार्ध में क्या होते हैं, ये इस प्रकार से दिखाई देंगे ऐसे चलते हुए। तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए एक। आ, ये देख लीजिए, थोड़ा सा एक फिगर है यहाँ पर, चक्रवात और प्रतिचक्रवात। एक होता है चक्रवात, एक होता है प्रतिचक्रवात। तो चक्रवात के अंदर क्या होता है, निम्न दाब होता है, कहाँ पर, मध्य में, जैसे ये चक्रवात है, यहाँ पर क्या होगा, निम्न दाब होगा। लेकिन प्रतिचक्रवात क्या होता है, प्रतिचक्रवात में उच्च दाब होता है बीच में। तो प्रतिचक्रवात थोड़ा सा ज़्यादा खतरनाक होता है, क्योंकि बीच से हवाएं इधर उधर चारों तरफ चलती हैं, तो बहुत ज़्यादा तहस नहस करने वाला होता है। लेकिन प्रतिचक्रवात जो बनते हैं वो उच्च अक्षांशों पर बनते हैं। अक्षांश क्या होते हैं, थोड़ा सा ये देख लीजिए, ये अक्षांश हैं, जीरो डिग्री अक्षांश, तीस डिग्री अक्षांश, साठ डिग्री अक्षांश। तो जो प्रतिचक्रवात हैं वो थोड़े से उच्च उस पर बनते हैं, ठीक है, विपरीत दिशाओं में बनते हैं। और उत्तरी गोलार्ध में ये देख लीजिए, घड़ी की सुई के विपरीत और उच्च चक्र, उच्च जो सॉरी प्रतिचक्रवात होगा वो घड़ी की सुई के अनुरूप, यानी कि उल्टा पूरा का पूरा सिस्टम हो जाता है, ठीक है। कंफ्यूज नहीं करना चाहता ज़्यादा मैं आपको। अब थोड़ा सा देखिए, चक्रवात दो प्रकार के होते हैं। पहला आपका उष्णकटिबंधीय चक्रवात, ट्रॉपिकल साइक्लोन्स होता है। एक होता है बहिरुष्ण चक्रवर्ती कटिबंधीय चक्रवात। कंफ्यूजन नहीं होना है इस शब्द से, बहिरुष्ण, इसका मतलब वैसे इंग्लिश में यह है एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल, और इसे शीत कटिबंधीय चक्रवात भी बोल देते हैं। तो इसी को बोलते हैं शीत कटिबंधीय चक्रवात। आपके एग्जामिनेशन में यदि आ जाए बहिरुष्ण तो आपको घबराना नहीं है, ये बहिरुष्ण जो होता है वो शीत कटिबंधीय चक्रवात ही होता है, ठीक है। आखिरकार उष्णकटिबंधीय चक्रवात क्या होते हैं? उष्णकटिबंधीय चक्रवात अत्यधिक शक्तिशाली होते हैं, विनाशकारी होते हैं, और ये चक्रवात गहन चक्रीय वायुमंडलीय परिसंचरण हैं जो गर्म उष्ण कटिबंधीय महासागरों की सतह पर उत्पन्न होते हैं। ये फैक्ट आप लिख लीजिए। ये जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं ये महासागरीय महासागरीय सतह पर ही उत्पन्न होते हैं, ठीक है, तथा तटीय क्षेत्रों की ओर गतिमान करते हैं। तटीय क्षेत्र जैसे मान लीजिए ये हमारा भारत हो गया, ठीक है, एक नेचुरली थोड़ा सा बता दे रहा हूँ मैं समझने के लिए बस।
यहाँ पर बंगाल की खाड़ी है, ठीक है, तो ये यहाँ पर मान के चलिए बन रहा है, तो ये क्या करेगा, ऐसे ऐसे चलेगा इधर की साइड में, ठीक है। तो उष्णकटिबंधीय चक्रवात जो होंगे वो कहाँ पर वर्षा करेंगे, महाद्वीपों के किस तट पर करेंगे वर्षा? ये क्या हो गया, पूर्वी तट, महाद्वीपों के पूर्वी तट पर वर्षा करते हैं कौन, उष्णकटिबंधीय चक्रवात, ठीक है। तो ये याद में रखना है आपको। आ, ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है, ये बहुत बड़ा टॉपिक है, कभी मैं आपको और बेहतर ढंग से समझाऊंगा, लेकिन ये भी आपके बहुत ज़्यादा काम का है, ठीक है। निम्न वायुमंडलीय दाब, तीव्र पवन प्रवाह और गहन वर्षा इसकी विशेषताएं हैं, ठीक है। निम्न वायुमंडल दाब मैंने बता दिया, केंद्र में क्या होता है, निम्न दाब होता है, तीव्र पवनें चलती हैं और बहुत अधिक जो है इससे वर्षा होती है। वर्षा का फॉर्मेशन यहाँ पर देखिए ये है, ठीक है, रेन बैंड, इस क्षेत्र में इसकी वर्षा यहाँ पर करेगी। वर्षा मेघ और कपासी मेघ दोनों ही इसमें बनते हैं, वर्षा मेघ और कपासी मेघ दोनों ही, यानी कोई चक्रवात आ रहा है, ठीक है, आने से पहले वर्षा होगी और निकल जाने के बाद में इसमें वर्षा होती है। ये थोड़ा सा देख लेते हैं अब कि उष्णकटिबंधीय जो चक्रवात है उसकी उत्पत्ति की क्या अनुकूल दशाएं हैं, किन दशाओं में उत्पन्न होता है। सबसे पहला मैंने आपको बताया था समुद्री सतह होनी चाहिए, उष्ण उष्ण जो है सतह होनी चाहिए समुद्र की, यानी कि ठंडे प्रदेशों में उष्ण कटिबंधीय चक्रवात नहीं बनेगा, वहाँ पर शीतोष्ण कटिबंधीय शीत शीत कटिबंधीय चक्रवात बनेगा। यह ग्रीष्म काल में उत्पन्न होते हैं जब तापमान कितना हो, 27 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो, 27 से कम होगा वहाँ पर नहीं बनेगा ये। तो अभी आपको पता है गर्मी का माहौल था, इस वजह से वो चक्रवात वहाँ पर बन गया, AMFAN जो बना है, या कोई भी चक्रवात आने वाले समय में बनते हैं वो इसी टाइम पर बनेंगे। उच्च मान वाले कोरियोलिस बल का होना आवश्यक है, ठीक है। और थोड़ा सा इसे सुन लीजिए, मैं समझा दूंगा अभी। यही कारण है कि भूमध्य रेखा के दोनों ओर दोनों ओर पाँच डिग्री से आठ या दस डिग्री अक्षांश पर, अक्षांश मैंने आपको बताया ही था अभी, अक्षांश वाले क्षेत्रों में न्यूनतम कोरियोलिस बल के कारण ही यहाँ पर क्या होता है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात नहीं पाए जाते हैं। यानी कि थोड़ा सा ये सुन लीजिए आप, ये कटिबंध है, ठीक है। अब जीरो डिग्री से पाँच डिग्री से आठ डिग्री, यानी जीरो से आठ डिग्री के आसपास मान के चलिए, ठीक है, ये मान के चलिए आठ डिग्री ये वाला क्षेत्र हो गया, यहाँ से लेके ये वाला, ठीक है, ये यहाँ पर क्या होगा, चक्रवात नहीं बनते हैं। क्यों नहीं बनते? क्योंकि यहाँ पर कोरियोलिस बल नहीं होता है, ठीक है, कोरियोलिस बल नहीं होता है, इसके कारण क्या नहीं बनते, यहाँ पर चक्रवात नहीं बनते हैं। अब ये कोरियोलिस बल क्या होता है इसको थोड़ा सा देख लेते हैं। एनसीईआरटी पढ़नी है आपको, एक भी शब्द इधर उधर नहीं होना चाहिए एनसीईआरटी का। पृथ्वी, इसके बारे में देख लेते हैं कोरियोलिस बल क्या होता है। पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन पवनों की दिशा को प्रभावित करता है, आप सभी को पता है। जब पृथ्वी घूमेगी तो जो हवाएं चलेंगी तो कहीं ना कहीं वो दिशाएं भी परिवर्तित होंगी ना। हालांकि जो पवनें चलती हैं उनकी दिशा तो वही रहती है, लेकिन घूर्णन के कारण ऐसा लगता है कि पवनों की दिशा बदल रही है। तो एक चीज़ और बता दूं जो शायद इसमें बताया जाए या ना बताया जाए, कोई आपको बताए ना बताए, कोरियोलिस जो बल है वो एक प्रतीकात्मक बल है, यानी कि वो रियल बल नहीं है, ठीक है, वो केवल दिखाई देता है, ठीक है, केवल किसके कारण, पृथ्वी के घूर्णन के कारण दिखाई देता है। मान लीजिए कोई पवन चल रही है ऐसे करके, ठीक है, अब यहाँ से पृथ्वी घूम रही है, ठीक है, तो ऐसा लगेगा ये तेजी से चल रही है क्या पवन इधर की साइड, जबकि पवन जो चल रही है वो नॉर्मल रूप में चल रही है, ठीक है। सन उन्नीस सौ चौरासी में फ्रांसीसी वैज्ञानिक ने इसका विवरण प्रस्तुत किया और इसी पर इस बल को कोरियोलिस बल नाम दे दिया, कहा गया। इस प्रभाव से पवनें उत्तरी गोलार्ध में अपनी मूल दिशा के दाहिनी ओर मुड़ जाती हैं, ठीक है। अब पवनें चलती कैसे हैं, ये पृथ्वी है, ठीक है, ये कोई गोलार्ध है, ठीक है। अब पवनें ऐसे चलती हैं, मान के चलिए, ठीक है, उस आ, मतलब अलग-अलग पवनें हैं ये, उष्णकटिबंधीय पवन या फिर शीतोष्ण कटिबंधीय पवन, वो अलग-अलग मैटर है, अलग थोड़ा सा होता है। इससे पहले प-, पवनों को पढ़ना थोड़ा सा ज़रूरी है। तो जैसे मान के चलिए उत्तरी गोलार्ध है, उत्तरी गोलार्ध ये है, तो इसमें मान के चलिए ऐसे करके कोई पवन चल रही है, सीधे, सॉरी सीधे चल रही है, ठीक है, सीधे इस प्रकार से चलती है ना, इस प्रकार से चल रही है। अब क्या होगा कि पृथ्वी घूम रही है, पृथ्वी ये रोटेट कर रही है ऐसे करके, ठीक है, ऐसे करके रोटेट कर रही है। अब इसमें क्या होगा, क्या कह रहा है ये कि उत्तरी गोलार्ध में दाहिनी ओर, दाहिनी तरफ क्या होता है, विक्षेपित हो जाती हैं पवनें, दाहिने, दाहिना यानी सीधा, यानी कि ऐसे करके चलने लग जाएंगे अपने ऐसे करके, ठीक है, थोड़ा सा ऐसे ना चल करके वो हमें ऐसा दिखाई देगा, ऐसे चल रही है क्या, ये, ये फॉर्मेशन आपको ध्यान में रखना है। हालांकि ये कोई बल नहीं है, वो दिखाई देगा केवल। दक्षिणी गोलार्ध में क्या होगा, बाईं ओर विक्षेपित हो जाएगी। जब पवनों का वेग अधिक होता है तब विक्षेपण भी अधिक हो जाएगा। तो कोरियोलिस बल अधिकांश कोण अक्षांश के कोण के सीधा समानुपात होती है, यानी कि ज़्यादा जो अक्षांश होंगे वहाँ पर ज़्यादा कोरियोलिस बल होता है, ठीक है। यह ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है और विषुवत रेखा पर अनुपस्थित होता है, जैसा कि मैंने अभी बताया था आपको, ठीक है, वही यहाँ पर कहने का प्रयास किया गया है। कोरियोलिस बल दाब प्रवणता के समकोण पर कार्य करता है। दाब प्रवणता बल समदाब रेखाओं के समकोण पर होती है, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है, बाकी सब ये समझाने के लिए मैंने आपको बताया है। हाँ, चक्रवातों का अभाव होता है यहाँ पर। ऊर्ध्वाधर पवनों की गति जो होती है वो न्यून होती है, यानी जहाँ पर ये बनते हैं उष्णकटिबंधीय चक्रवात, वहाँ पर कोई किसी प्रकार की जो है ऊर्ध्वाधर जो नीचे से लेके ऊपर तक जो पवन जाती है वो अनुपस्थित होती है ऊपर की साइड में, ठीक है। गर्म एवं आर्द्र वायु निरंतर आपूर्ति इसे मिलती रहती है, ठीक है, इस वजह से ही तो वर्षा करती है ये। धरातली चक्रवातों के ऊपर 9000 से 15000 मीटर की ऊंचाई पर प्रतिचक्रवाती परिसंचरण का होना चाहिए, यानी कि वहाँ पर प्रतिचक्रवात बनना चाहिए ऊपर, इसके ऊपर, तब जाके नीचे क्या बनते हैं, चक्रवाती स्थितियाँ बन जाती हैं। नेक्स्ट ये देखिए, चक्रवातों को और अधिक विध्वंसक करने वाली ऊर्जा संघनन प्रक्रिया द्वारा उन उच्च स्तरीय कपासी मेघों से प्राप्त होती है जो चक्रवात के केंद्र को घेरे होते हैं। मैंने अभी आपको दिखाया था कि कुछ बादल हैं, बादल क्या करते हैं, चक्रवात के अंदर फंस जाते हैं, ये मान के चलिए, है ना। अब वो क्या करते हैं, उसे और ऊर्जा दे देते हैं, यानी कि जल दे देते हैं, वो और एक तरह से विध्वंसक हो जाता है, यानी और तेज़ी से घूमने लगता है, क्योंकि एक तरह से बादल मान के चलिए या पानी मान के चलिए उसकी, उसका फ्यूल है चक्रवातों का, ठीक है। इस प्रकार से कोई स्टेटमेंट आ जाए जवाब दे देना है। समदाब रेखाओं का विन्यास लगभग गोलाकार होता है, ठीक है, और यानी कि चारों तरफ दाब जो है समान होगा, ठीक है, यहाँ पर समान है तो यहाँ पर भी दाब समान होगा, क्योंकि चक्रवात बन चुका है वो। सागरीय भागों से लगातार आर्द्रता की आपूर्ति होने के कारण ये तूफान अधिक प्रबल होते हैं, ठीक है। चक्रवाती तूफान काफ़ी अधिक प्रबल होते हैं, आप सभी को पता है कितना नुकसान हुआ है AMFAN से। उष्णकटिबंधीय चक्रवात तट को पार करके धरातल पर पहुँचने में पहुँचते पहुँचने पहुँचते हैं, ठीक है। स्थल पर पहुंचकर क्या करते हैं, ये आर्द्रता की आपूर्ति इसकी रुक जाती है। आर्द्रता क्यों रुक जाती है? क्योंकि समुद्र से दूर हो जाते हैं, समुद्र से जो है जल की मात्रा नहीं ले पाते हैं और ये क्षीण होकर के समाप्त हो जाते हैं। इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? लैंडफॉल। आपने नाम सुना होगा, लैंडफॉल हो गया, लैंडफॉल हो गया AMFAN का, तो यही है। वो ज़मीन पर आकर के जब समाप्त हो जाते हैं तो उस बोल बोलते हैं लैंडफॉल।
नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है इंपॉर्टेंट इसका। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के प्रमुख क्षेत्र कौन कौन से हैं? जो अधिकतम आवृत्ति यानी बार बार जहां पर आते हैं वो कौन सा क्षेत्र है? पूर्वी चीन सागर, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसके अतिरिक्त जो है कैरेबियन सी, कैरेबियन सी आपको पता है होना चाहिए, ठीक है। आप देखिए कहाँ है मैप पर, हिंद महासागर, फिलीपींस में प्रमुख क्षेत्र हैं इसके, ठीक है। इसकी उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के प्रमुख क्षेत्र निम्नलिखित भी हैं। कौन से? उत्तरी अटलांटिक महासागर में केप वर्ड अंतरीप का क्षेत्र है, ठीक है, कैरेबियन सागर है, मैक्सिको की खाड़ी है और पश्चिमी द्वीप समूह है, ठीक है। प्रशांत महासागर में कौन कौन से क्षेत्र हैं? दक्षिण चीन, जापान, फिलीपींस, कोरिया, वियतनाम के तटीय क्षेत्र, ऑस्ट्रेलिया, मैक्सिको, मध्य अमेरिका का पश्चिमी तटीय। हिंद महासागर में बंगाली की खाड़ी अभी आया है हमारे यहाँ पर, अरब सागर, मॉरिशस, मेडागास्कर, रियूनियन द्वीप। तो ये हैं आपके क्षेत्र महत्वपूर्ण। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को चक्रवातों को विभिन्न क्षेत्रों में किन नामों से जाना जाता है, ये भी आपके थोड़ा सा एक जानकारी होनी चाहिए जनरल, जो आपके पीसीएस एग्जाम में यूपीएससी में बाई चांस स्टेटमेंट करके आ जाए, क्योंकि ये इस प्रकार से आ जाता है कभी-कभी। हिंद महासागर में क्या कहते हैं इसे? चक्रवात ही बोला जाता है। जैसे हमारे यहाँ पर क्या बोला जाता है इसे? चक्रवात या Cyclone ही बोला जाता है। अटलांटिक महासागर में यूएसए जो क्षेत्र है वहाँ पर क्या बोला जाता है? कैरेबियन सी के आसपास हरिकेन बोला जाता है, ठीक है। प्रशांत महासागर में या दक्षिण चीन सागर में क्या बोला जाता है? टाइफून, तूफान, टाइफून, ठीक है। चीन व फिलीपींस में भी टाइफून, जापान में भी टाइफून और पश्चिम ऑस्ट्रेलिया में बिली बिली इसे बोला जाता है। तो ये रहा चक्रवात से संबंधित चीज़ें, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो यदि आप इसे लाइक करेंगे, शेयर करेंगे तो मैं चक्रवात से संबंधित कुछ और बातें बताना चाहूँगा, उसका नामकरण, प्रतिचक्रवात के बारे में, शीत शीतोष्ण कटिबंधीय, शीत कटिबंधीय चक्रवात, इन सब के बारे में थोड़ा सा बात करूँगा। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, शेयर कर दें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।